नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। मैं हूं आपका दोस्त नवी और आपके लिए एक और ज़बरदस्त न्यूज़ लेके आए हैं सर्वेश्वर फूड को लेके। आठ रुपये दस पैसे के बाद स्टॉक ट्रेड कर रहा है। लास्ट ट्रेडिंग डे को यहाँ पर दस परसेंट का जंप आया और ये दस परसेंट का जंप आया दो मेजर न्यूज़ की वजह से। एक बजट अनाउंसमेंट, दूसरी बजट अनाउंस के बाद कंपनी ने एक मेजर अपने लिए डिसीज़न लिया। तो वो डिसीज़न क्या है और क्या इम्पैक्ट पड़ा वो जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। पिछले पाँच दिनों में दस परसेंट की तेज़ी, एक मंथ में पैंतीस परसेंट के रिटर्न है और पिछले छः मंथ में चालीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो देखी होगी तो मैंने आपको ये सभी चीज़ें एक्सप्लेन की थी कि गिरावट क्यों हुई है और मैंने ये शेयर को वापस रेकमेंड किया था पाँच पैसे के, पाँच रुपये के अराउंड यहाँ पर बाइंग करके चलिए। पहले न्यूज़ पे चलते हैं और ये है कल की news. Sarveshwar food rally ten percent to record high after budget announcement, here's why. तो बजट, बजट अनाउंसमेंट के बाद स्टॉक में दस परसेंट का जंप आया है। एफ एम सी जी, जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को बता दूं कि एफ एम सी जी वो कंपनीज होती हैं जिसमें फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, जैसे कि अगर आप किसी स्टोर में कुछ बाय करने जाते हैं तो शेल्फ शेल्फ पे जो फूड लगा होता है उसे हम एफ एम सी जी फूड बोल देते हैं। F M C G company Sarveshwar food open higher today and the witness strong buying interest in the Friday session which result in stock hitting a record high after the budget announcement. The script, the scrip opened on the B S E at of seven point fifty five पैसे और जो क्लोज हुआ वो आठ रुपये चौदह पैसे पर हुआ। यहाँ पर सात रुपये पचपन पैसे से आठ रुपये चौदह पैसे तक दस परसेंट का जंप स्टॉक ने दिया। The spike in the stock price took place after Sarveshwar food limited open two more S F E L Chaupal procurement facility centre, जिसमें ये क्या करेंगे, अपने जो फार्मर्स हैं उनसे डायरेक्ट सामान लेंगे तो जो बिचौलिया है वो ख़त्म हो जाएगा और इन्हें सामान सस्ता मिलेगा, जिसके चलते कंज्यूमर को भी सस्ता मिलेगा। और ये दो नई फैसिलिटी कंपनी को काफ़ी ज़्यादा नए ऑर्डर भी प्रोवाइड करेगी। और ये जो फैसिलिटी अब कहाँ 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 खुली है, कुलगाम एंड दोदा। तो ये चीज़ें जगहें कहाँ पर हैं फ्रैंकली मुझे नहीं पता, अगर आपको पता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये जगहें मेरे अकॉर्डिंग जम्मू के अराउंड होगी, क्योंकि ये कम, जो कंपनी है वो मेनली जम्मू में ही काम करती है। To directly purchase authentic Himalayan food from farmer including walnut, rajma, apples, black morel जिसे हम गुच्ची भी बोलते हैं, एंड केला जीरा, काला जीरा सॉरी। तो ये सभी चीज़ें हैं, ये चीज़ें कंपनी फार्मर से डायरेक्ट परचेज करेंगी, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कंपनी को लॉन्ग टर्म में भी होने वाला है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या इस स्टॉक में बाइंग करनी चाहिए, क्योंकि मैंने पाँच रुपये के ऊपर बाय करने की एडवाइस दी थी, अब स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है तो थोड़ा सा रिस्की भी रहने वाला है। हाँ, थोड़ा सा रिस्क तो बढ़ेगा, लेकिन फिर भी स्टॉक जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि कंपनी अभी काफ़ी ज़्यादा छोटी है तो उसके बाद स्कोप काफ़ी ज़्यादा है बढ़ने के लिए। आठ सौ करोड़ के अराउंड मार्केट कैप है, स्टॉक पीई सेवेंटी का हो चुका है, तो ऐसे में अगर कंपनी की अर्निंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आती है तो स्टॉक पीई कम हो जाएगा, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा कम नहीं होने वाला। सेवेंटी है तो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, सिक्सटी तक हम अज्यूम कर सकते हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड एट है, छोटी कंपनी के हिसाब से ठीक है, ज़्यादा होती तो मच बेटर होता। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के साथ रिटर्न ऑन इक्विटी भी फोर पॉइंट सिक्सटी नाइन है, जो कि अगेन कम है। तीन सौ करोड़ कंपनी के ऊपर कर्जा है और डेढ़ सौ करोड़ कंपनी के बाद रिजर्व में पैसा पड़ा है, तो कर्जा रिजर्व से दो गुना है।
प्रमोटर होल्डिंग 55% है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। एफ आई ने भी यहाँ पर ढाई तीन परसेंट की होल्डिंग बना के रखी हुई है। ओवरऑल इस न्यूज़ के बाद स्टॉक में जंप दिखने के लिए बनते ही थे। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि इनके रिजल्ट आपको सबसे पहले दिखाई दे और जितनी भी मेजर न्यूज़ चली हुई हैं वो आपको पहले पता चले, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो। एक चीज़ें, दिसंबर 2022 में 68% की होल्डिंग थी प्रमोटर की, जो कि अब 55 हो चुकी है। तो प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, ये एक इशू रहने वाला है। ओवरऑल बताऊं तो लास्ट क्वार्टर के मुकाबले यहाँ पर एफ आई ने भी अपनी होल्डिंग कम की है, बट बाकी इससे पहले होल्डिंग बढ़ा रहे थे, पब्लिक की होल्डिंग बढ़ी है और डेफिनेटली पब्लिक यहाँ बाइंग करने के बारे में सोच रही है तो वो तो अच्छा ही है। पिछले कुछ टाइम से स्टॉक में वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा, बढ़ता नजर आया है, तो कुछ ना कुछ बड़ा तो होने वाला है। फिर भी शेयर को लेकर अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, हमारी कोशिश होगी कि आपको एक अच्छी एडवाइस दें। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही।